हेलो फ्रेंड, मैं फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Gardening Passion. साथियों, आज मॉर्निंग ग्लोरी पौधे की जानकारी आपके साथ शेयर कर रहा हूं। इनको मैंने सीड से ग्रो किया था और इन सीडों को मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था, लेकिन मुझे दुख है जिन साहबान से मैंने ये सीड परचेज़ किए थे उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि कृपया झूठ बोलकर आप इस सीड को ना बेचें। आप इसमें मल्टी कलर सीड बोलकर कोई ऐसे पौधे के बीज रखते हैं जो कॉमन होते हैं, जो कलर कॉमन होते हैं और वो आसानी से हर जगह मिल भी जाते हैं। लेकिन इन्होंने मुझे जो सीड भेजे उसमें केवल ये पर्पल कलर का फ्लावर ही है, और जबकि उसमें पिंक या दूसरे अन्य कलर भी इन्होंने बताए थे। साथियों, इस पौधों को मैंने ग्रो किया था और काफ़ी अच्छी ग्रोथ भी थी, लेकिन इस पर स्पाइडर माइट का शायद अटैक हो गया। इसकी पत्तियों के निचले हिस्से पर जाला सा दिखाई देने लगा और एक घना जाला था जिसके बीचों बीच में कुछ अंडे और बच्चे जैसे दिखाई पड़ रहे थे। काफ़ी ज़्यादा मात्रा में थे, तो इसलिए मैंने इन पर नीम ऑयल से इनको हटाने की कोशिश की, लेकिन एक बार में ये नहीं हटे। अब मैं इनकी सभी इन्फेक्टेड लीफ को हटाकर फिर से एक बार नीम ऑयल का छिड़काव करूंगा, क्योंकि जब ये पत्तियां होती हैं तो कहीं ना कहीं ये कीट बचे रह जाते हैं और लिक्विड जो आप छिड़काव करते हैं वो हर जगह नहीं पहुंच पाता है। इसलिए मैंने इनकी सारी पत्तियों को एक एक करके हटा दिया है और इस पर मैं अब नीम ऑयल का छिड़काव कर दूंगा। इसके साथ ही लगभग 2 लीटर पानी में मैंने 2 ml नीम ऑयल लिया है और उसमें 2 चुटकी डिटर्जेंट पाउडर भी मिक्स किया है, जिससे नीम ऑयल अच्छे से उसमें घुल जाए और इस पर अब मैं उसका छिड़काव कर दूंगा। साथियों, ये कीट जब पत्तियों पर लगते हैं तो ये देखिए इस तरीके से नीचे पत्तियों के नीचे लगते हैं और ये धीरे धीरे एक साइड से पत्ती को भूरा करते रहते हैं और ख़राब कर देते हैं। इनकी पत्तियां धब्बेदार पीली चकत्ते वाली हो जाती हैं और सूख कर गिर जाती हैं। ये देखिए, मैंने इस नीम ऑयल का प्रयोग किया है और जल्दी ही एक अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस पर न्यू ग्रोथ भी हो रही है, जिन पर कीटों का असर नहीं है उनको मैंने छोड़ दिया है। साथियों, ये मेरा वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें। आपसे क्षमा चाहता हूँ, आपके साथ काफ़ी दिनों बाद ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ, कुछ व्यस्त रहा अन्य कामों में, इस वजह से आपके साथ वीडियो शेयर नहीं कर सका। एक रिक्वेस्ट है, मेरे इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे मैं और भी अच्छी वीडियो आप तक लेकर आता रहूं। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूं, फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।